स्टुडेंट, स्टुडेंट सी एसी बोल एक्सरसाइज 5.1 क्वेस्टन नमबर 2 यहां पर क्वेस्टन का गया कि गिवर डेफिनिशन फार इच आप दा फालोविंग टर्म्स यहां पर यह आपके पास दिये वे क्वेस्टन में पैलर लाइन के डेफिनिशन है वें टू लाइन रन विद इच अदर दो लाइन एक साँ चलें एक होरिजन्टल वर्टिकल जे से भी उनके बीच की डिस्टेंस क्या हो एक्वल हो आप मानके चलो यह रेल्वे लाइन है इनके बीच की डिस्टेंस क्या होगी हर जगह एक्वल होगी और यह पॉइंट A, B, C और D है यह एक पैलर लाइन होगी एक लाइन है और उस पर भूसरी लाइन फाल्स करती ही कितने डिगरी का आप यह लिख सकते हो यहाँ पर A, B, P and Q A, B is perpendicular on P, Q and you can write here P, Q is perpendicular on A, B Next line segment when a line has two endpoints एक line है और उसके यहाँ पर दो endpoints है यह endpoints है इसे क्या कहेंगे Line segment on both sides is called a line segment Radius of a circle आप एक radius बनाएं और यहाँ center है Center को O बना दिया इसको A हो गया इसको आप R से donate करते हो तो लिखा गया The distance from center of a circle to circumference आप same circle is called radius of a circle Square, when a quadrilateral has four equal sides When a quadrilateral हो और उसकी चार sides हो और चारों equal हो यह सारी क्या हो A के बराबर होएगी और यहाँ पर यह 90 degree के angles हो गए है ठीक है ऐसे को हम क्या कहते हैं इसको आप किसी point से दे सकते हो ना A, B, C, D या फिर P, Q, R, S इस तरह से दे सकते हो When a quadrilateral has four equal sides जब किसी quadrilateral के चार equal sides होती हैं और four vertices of 90 degree और उसके चारों जो vertices हैं वो कितने degree के हो 90 degree के हो तब आप कहते हो कि वो जो figure बनी वो square हो गया ठीक यह question आपको समझ में आ गया इससे आप अच्छी तरह से copy कर लीजे अपने friends को इससे share कीजे इसे पहले के chapters की video's देखने के लिए description box में link देवे हैं वहाँ देख करके आप उन questions की भी study कर सकते हो Thanks to you, thanks to you